Welcome back to Streamers. जैसा कि आप सब देख रहे हैं, अभी स्क्रीन पे आपके Arbi Patte हैं। इसे नॉर्थ ईस्ट में बड़े चाव से खाया जाता है और इसको वहाँ Kochu Saag कहते हैं। तो इसको बनाने के लिए सबसे पहले तो हम इसको ऐसे अच्छे से काट लेंगे, इसके छिलके को हटा के छोटा-छोटा काटेंगे और पत्तों को भी इस प्रकार से काटेंगे, जैसा कि आप सब अपनी स्क्रीन पे देख सक रहे हैं। फिर हम इसे नमक वाले पानी में उबाल लेंगे। अगर आप इसे जल्दी उबालना चाहते हैं तो इसमें एक सीटी लगा लीजिएगा। उबल जाने के बाद हम इसका पानी अलग कर लेंगे, इसको अच्छे से निचोड़ लेंगे और फिर एक पैन में हम तेल में लहसुन फ्राई करेंगे, थोड़ी सी उसकी पोटियाँ, एक मीडियम साइज़ प्याज कटा हुआ, और इसमें हम उसके बाद अपना साग जो हमने काटा है वो डालेंगे। उसमें हल्दी, नमक, मिर्च, मसाला स्वाद अनुसार डालेंगे। एक छोटा कटा हुआ टमाटर भी डालेंगे इसके अंदर और हम अच्छे से इन सारी चीज़ों को हिला लेंगे और ढक कर पकाएंगे। इसमें फिर हम थोड़ा सा पानी डाल के अच्छे से पालक की साग की तरह मैश कर लेंगे और इसको पानी सूखने के लिए रख देंगे। अब आपकी सब्ज़ी तैयार है खाने के लिए। आप इसे चखिए और मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा कि आपको ये सब्ज़ी कैसी लगी। तो जल्द ही जल्द बनाइए और खाइए और कमेंट कीजिए। Thank you for watching.